सतासी तक का उनका समय है। उनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं, चार रचनाएं प्रमुख है और इन चारों रचनाओं का फिर एक संग्रह आया है, वो है यामा, और इसी यामा पर उनको बाद में ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला। निहार, रश्मि, नीरजा, सांध्यगीत, ये उनके प्रमुख चार संग्रह। और खास करके महादेवी की कविता में कोई बात, जैसा कि बताया था कि रहस्यवाद, प्रेम और वेदना, कहीं हमें इनके कविता का प्रमुख स्वर अगर कोई है तो प्रेम और वेदना है। आधुनिक मीरा उन्होंने कहा जाता है, इतनी वेदना उनकी कविता में देखने को मिलती है कि कुछ कवि, कुछ विद्वानों ने उन्हें आधुनिक मीरा भी कहा है। तो ऐसी महादेवी वर्मा, खास करके एक आध पंक्ति मैंने यहाँ उनकी ली है, कैसे वेदना उनकी कविता में आई है। मैं नीर भरी दुख की बदली, विस्तृत नभ का कोई कोना, मेरा न कभी अपना होना, परिचय इतना इतिहास यही, उमड़ी कल थी मिट आज चली। तो मित्र, उनकी ये प्रसिद्ध कविता है। इसके अलावा कई कविताएं ऐसी है जिसमें प्रेम और वेदना की बात जो है महादेवी में देखने को मिलती है। समय के हमारे पास बहुत अभाव है मित्रों, बहुत विस्तार से हम छायावादी कवियों पर बात कर सकते हैं, आपको भी इसमें रुचि पैदा हो इस तरह से हम बात कर सकते हैं, लेकिन समय की मर्यादा को देखते हुए आज हम अपनी बात को यहीं पर पूरा करते हैं। सोम भाई, आप यहाँ पर आए और हमारी इस व्याख्यान श्रेणी में आकर आपने बहुत ही महत्वपूर्ण बातें हमारे छात्रों को बताई, हमारे छात्रों को इससे लाभान्वित किया। मैं आपको, मैं आपका जो है इस संधान श्रेणी के कोऑर्डिनेटर होने के नाते मैं आपके प्रति धन्यवाद प्रकट करता हूँ। विद्यार्थी मित्रों नमस्कार। हम नया विषय लेकर अगले गुरुवार को फिर आप लोगों के सामने उपस्थित होंगे। तब तक के लिए फिर से नमस्कार। नमस्कार।